हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। क्या हुआ, पाउच देख रहे हैं, अच्छा लगा, आपको भी लेना है? इसे ख़रीदने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप इसे घर बैठे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं अपनी सिलाई मशीन के ऊपर। तो इसको बनाने के लिए, सीखने के लिए आपको ये वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो स्किप मत कीजिए। तो फ्रेंड्स, पाउच बनाने के लिए जो मैंने मटेरियल यूज़ किया है उसमें सबसे पहले आता है अस्तर का कपड़ा हमारा, और उसके बाद मैंने लिया है हमारा मेन कपड़ा, मेन फैब्रिक जो है ऊपर आएगा, और ये है पेस्टिंग पेपर। इसको हम हमारा जो मेन फैब्रिक है उसके अंदर से चिपका देंगे, इससे जो हमारा पाउच है वो कड़क हो जाएगा, अच्छा दिखेगा फिनिशिंग उसकी। तो दोस्तों ये देखिए, सबसे पहले मैं बता देता हूँ, ये हमने अस्तर लिया है। अस्तर की जो कटिंग हम बिल्कुल करेक्ट करेंगे। जो देखो हमारी जो पाउच की लंबाई है वो हम 11 इंच रखेंगे। ये देखिए 11 इंच ये हमारी लंबाई, और चौड़ाई में हम लेंगे 10 इंच। ये 10 इंच जो है ये हमारी चौड़ाई है। तो इसी तरह से आपको पहले अस्तर कट कर लेना है, फिर उसके बाद आपको जो मेन फैब्रिक है आपका उसको कट कर लेना है। थोड़ा सा एक एक सूत आपको ज़्यादा रखना है अस्तर से, इस तरह से देखिए कट कर लेना है। कट करने के बाद अब मैंने जो आपको पहले बताया था ये पेस्टिंग पेपर, इसको इसके अंदर चिपका लेना है इस तरह से। देखिए हमने इसको चिपका लिया है। चिपकाने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगा, जो हमारा फैब्रिक है मेन कपड़ा जो टाइट हो जाएगा। उसको चिपकाने के बाद अब हम लेंगे हमारा अस्तर, और अस्तर को हम इस तरह से रखेंगे, इसके ऊपर से इस तरह सेट कर लेंगे अस्तर को। अब सेट करने के बाद अच्छे से इसको बिठा लेंगे और किनारे से हम सिलाई लगा देंगे इस यहाँ पर। ये देखिए चारों तरफ हमें इसके सिलाई लगा लेनी है। अगर आपके पास पेस्टिंग पेपर नहीं है तो भी पाउच बनकर तैयार होगा, लेकिन जो उसमें कड़कपन जो है आएगा नहीं, फिनिशिंग अच्छे से नहीं दिखेगी। इसलिए आपको जो पेपर है उसको चिपका लेना है। बाज़ार में कहीं से भी आराम से आपको मिल जाएगा, तीस रुपये मीटर के हिसाब से। उसको ले लेकर आपको चिपका देना है। ये देखिए ये हमारी जो सिलाई है किनारे की ये कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसको कट करेंगे, और यहाँ पर जो आपको साइड में दिख रहा है एक्स्ट्रा कपड़ा, इसको भी हम चारों तरफ से कट कर लेंगे। अब ये कटिंग भी हमारी पूरी हो चुकी है। तो अब हम यहाँ पर जो इसकी लंबाई में हम एक ज़िप लगा देंगे। ज़िप की ज़रूरत है हमें, ज़िप लगानी है हमें। ये देखिए मैं आपको बता देता हूँ, ये हम ज़िप लेंगे। ये जो ज़िप है यूज़ होती है लेडीज़ कुर्ती में, ये थोड़ा लॉन्ग होती है साइज़ में, तो इसलिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो इसको हम इसके ऊपर सिलाई रखकर सिलाई कर देंगे। रखना किस तरह से देखिए, कपड़ा जो हमारा है सीधा रहेगा ऊपर की साइड। पहले हम इसकी लंबाई देख लेते हैं किधर से है। ये देखिए यहाँ पर ग्यारह इंच आ रहा है, ये इसकी लंबाई है। अब आपको कपड़े को सीधा रख लेना है ऊपर की साइड, और जो ये ज़िप है, ये देखिए ये ज़िप को इस तरह से अंदर कर लेना है। देखिए इसको अंदर की साइड में रखते हुए आपको सिलाई लगा लेनी है। यहाँ से एक पैर का मार्जिन रखते हुए बाहर की साइड में, तो इस तरह से ये सिलाई लगकर तैयार हो जाएगी यहाँ पर। अब ये सिलाई पूरी होने के बाद हम इसको सीधा कर लेंगे। सीधा होने के बाद हम यहाँ पर भी एक किनारे से सिलाई लगा लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी सिलाई भी लग चुकी है। अब हम इसको इस तरह से सीधा रखकर इसको फोल्ड कर लेंगे। बराबर से हम इसको कोने से कोना मिलाकर इस तरह से रख देना है, नीचे ऊपर बिल्कुल भी नहीं करना है। और इसको बिल्कुल जमा कर रख दे के हमें इस तरह से पकड़ कर इसको पलटा लेना है, और पलटा लेकर यहाँ से भी हम सिलाई लगाकर इसको बंद कर लेंगे जिप को। अब ये यहाँ पर भी हमारी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इस जिप को खोल लेंगे। जिप खुल जाने के बाद हम इसको सीधा कर लेंगे और यहाँ पर भी किनारे से इसको सीधे तरफ करके सिलाई लगा लेंगे। जिप को पूरी खोल लेना है। इसके बाद ये आसानी से सिलाई लग जाएगी। देखिए इस तरह से सिलाई लगा लेना है। अभी धागे काट लेंगे। अब इसके बाद हम जिप को लगा लेंगे। ये हमारी जिप लग चुकी है। अब हम इसको सीधे इस तरह रखकर इसका सेंटर निकालना है। ये देखिए इस तरह से रखें और यहाँ पर जो है हमें एक, एक छोटा सा कट लगा लेना है। ये हमारा सेंटर निकल गया और दूसरी साइड में हमें इसी तरह से सेंटर निकाल लेना है। बिल्कुल भी हमें जमा कर रखना है। और ये कट लग गया हमारा। अब इसको हम क्या करेंगे, जो हमने कट लगाया है सेंटर निकाल कर, उस कट को हमारा जो जिप है उसको मिला लेना है इस तरह से। दोनों, ये देखिए ये हमारा कट, ये जिप दोनों मिल मिलना चाहिए इस तरह से। और इन्हें इसी तरह रखकर हमें एक पैर का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा लेनी है।
और यहाँ पर सिलाई को हम पक्का कर देंगे ताकि जिप खुले नहीं। अब ये हमारी सिलाई लग चुकी है और ये जो एक्स्ट्रा जो है जिप इसको कट कर लेंगे। अब इसको कट करने के बाद देखिए धागे वगैरह भी कट कर लेंगे। अब हम ये जो जिप है इसको खोलेंगे। अभी खोलने के बाद यहाँ पर भी जो हम सेंटर से सेंटर मिलाकर यहाँ पर यहाँ पर भी देखिए इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से आपको सेंटर में रखकर एक सिलाई लगा लेनी है और यहाँ जिप पर आने के बाद सिलाई को पक्का कर लेना है। ये भी सिलाई हमारी लग चुकी है। अब इसके बाद एक्स्ट्रा जो बची हुई जिप है इसको कट कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमें जो कोने दिख रहे हैं हमारे चारों, यहाँ पर हमें छोटे-छोटे बॉक्सेस बनाने होते हैं। तो बॉक्सेस किस तरह बनाने हैं मैं दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो हमने सिलाई लगाई थी वहाँ से आपको लेना है एक इंच। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर एक इंच पर मार्क करेंगे और यहाँ से भी एक इंच लेंगे। तो इसी तरह से आपको एक एक इंच के बॉक्सेस बना लेने हैं चारों कोनों में। ये देखिए इस तरह से ये हमारा एक बॉक्स बन गया। इसी तरह हम ये दूसरा बॉक्स भी बना लेते हैं। ये देखिए एक एक इंच पर आपको रखकर मार्किंग कर लेना और बॉक्स बना लेने हैं। हम इसी तरह से चारों बैग बॉक्स बना लेंगे। देखिए इस तरह से हमने बना लिए बॉक्स। अब इसको हमें क्या करना है, जो हमने मार्किंग लगाई थी उसी उसी के ऊपर हमें कैंची चलाकर उसको कट कर लेना है बॉक्सेस को। कैंची जो है हमारी, जो हमने मार्किंग लगाई थी बिल्कुल उसी के ऊपर चलनी चाहिए, उससे ज़्यादा हमें कपड़ा बिल्कुल कट नहीं करना है। ये देखिए इसी तरह से हमें बॉक्सेस को अलग करना है कटिंग कर कर। अभी बॉक्स बॉक्सेस कट होने के बाद फिर से हम इसको सिलाई लगा लेंगे, पक्की सिलाई कर लेंगे ताकि ये जो हमारा pouch है खुले नहीं, वो अच्छे से मजबूती से बैठ जाए। यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे और इसको पक्का कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने सिलाई लगाकर इसको पक्का कर लिया है। अब इस बॉक्सेस को हम किस तरह से सिलाई लगाते हैं देखते रहिए। सबसे पहले आपको ज़िप को खोल लेना है, पूरी तरह से हम ज़िप खोल लेंगे। अब खोलने के बाद देखिए इस तरह से ये हमारे जो कोने हैं दोनों दोनों कोने पकड़ लेने हैं। ये कोना एक कोना, ये दोनों कोने पकड़ने के बाद यहाँ पर हमें सिलाई लगा लेनी है एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए। यहाँ पर ये जो देख रहे हैं इसको अपनी तरफ रखकर सिलाई लगा लेनी है। पहले हम सिलाई लगा लेते हैं, फिर दूसरी सिलाई किस तरह से लगानी है वो भी आपको मैं बता देता हूँ। ये पहली सिलाई हमारी लग चुकी। अब दूसरी जो साइड है बॉक्स की उसको भी आपको दोनों कोने इसी तरह से पकड़ लेने हैं। ये देखिए पकड़ने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर इसका मुंह इस साइड है, तो इसका भी मुंह उसी साइड करके एक पैर के ऊपर आप सिलाई लगा लेंगे। तो इसी तरह से हम बाकी के दोनों जो दोनों बॉक्स हैं उसको भी हम सिलाई कर लेते हैं। ये देखिए हमने सिलाई कर ली है। अब ये pouch जो है हमारा बिल्कुल बनकर तैयार है। तो इसको मैं सीधा कर कर आपको दिखा देता हूँ। तो बहुत ही आसानी से आप भी घर बैठे बना सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकॉन दबाना ना भूलें, ताकि जब भी हम कोई फ्यूचर में नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।